चंद्रपुर जिले के पालक मंत्री विजय वडेट्टीवार ने आरोप लगाया कि ओबीसी समाज का राजनीतिक आरक्षण रद्द करने के पीछे इस समाज का अहित देखने वालों की गहरी साजिश है। उन्होंने कहा कि अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण को कहीं कोई धक्का नहीं लगाते हुए राज्य सरकार ने ओबीसी समाज के राजनीतिक आरक्षण का अध्यादेश जारी किया था। देश के कई राज्यों में वहां की राज्य सरकारों द्वारा इसी के अध्यादेश के आधार पर चुनाव संपन्न हुए हैं, लेकिन महाराष्ट्र में ओबीसी समाज के आरक्षण को सेंध लगाने की दृष्टि से ही कुछ अदृश्य ताकतों ने न्यायालय में कदम रखा है।
राज्य के पुनर्वसन मंत्री विजय वडेट्टीवार ने कहा कि यह वही ताकतें हैं जो ओबीसी समाज का हित नहीं चाहती है। मंत्री वडेट्टीवार ने स्पष्ट किया कि हाईकोर्ट के नागपुर और औरंगाबाद के खंडपीठ में ओबीसी आरक्षण के संदर्भ में दो अलग-अलग याचिकाएं दाखिल की गई थी। बाद में यही दो याचिकाकर्ताएं सुप्रीम कोर्ट में पहुंची, जिनके पास सुप्रीम कोर्ट में लड़ने तक की रकम नहीं थी। उनके पास इतनी रकम आई कहां से? सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक लाभ उठाने की दृष्टि से ही ओबीसी का आरक्षण खत्म करने का षड्यंत्र रचा गया है। केंद्र सरकार द्वारा इंपेरियल डेटा उपलब्ध नहीं कराए जाने की स्थिति में ही राज्य सरकार ने स्थानीय निकायों के चुनाव में ओबीसी के राजनीतिक आरक्षण को लेकर अध्यादेश जारी किया था। इस आरक्षण के तहत संविधान के दायरे में रहकर ही 50% आरक्षण के भीतर ही यह आरक्षण देने का प्रयास राज्य सरकार का था। इसके लिए अनुसूचित जाति जनजाति के वर्तमान आरक्षण को कहीं कोई आहत नहीं पहुंचाई गई थी। उन्होंने बताया कि आगामी दो दिनों में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक होगी, जिसमें ओबीसी आरक्षण स्थगित करने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर चर्चा की जाएगी, विधिज्ञों से बात की जाएगी और आगे की भूमिका तय होगी।